नमस्कार दोस्तों, मैं संजय जैन एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम जिक्र करते हैं कि lead ki goli ka upay कब आता है। अब जब भी खाना नंबर छः की हम जिक्र करते हैं, खाना नंबर छः जो है वो बुध और केतु का घर है। केतु का पक्का घर है, लेकिन केतु यहाँ कमज़ोर माना जाता है और बुध खाना नंबर छः में उच्च का होता है। तो जब भी खाना नंबर छः में राहु होगा तो जब भी ऐसा राहु अच्छे असर का हुआ, नेक नियत का हुआ, तो खाना नंबर छः में राहु के जो असर आएंगे वो बहुत लाभकारी रिजल्ट आते हैं। खाना नंबर छः में बैठा राहु अगर नेक नियत का है तो ऐसे समय में इंसान को निरोगी बना देता है। खाना नंबर छः में बैठा राहु को बिजली की ताकत का मालिक बोला गया, यानी ऐसे इंसान के अंदर उसकी जो दिमागी लहरें हैं वो बहुत अव्वल दर्जे की होती। ऐसे इंसान के सोचने की पावर जो होती वो एक्सट्रीम लेवल की होती, बहुत अच्छा सोच पाता है, बहुत अच्छा विचार कर पाता है वो। और राहु छः के बारे में जब नेक नियत में हो तो उस समय बोला गया है कि शक्तिशाली हाथी के गले में अगर फांसी का फंदा भी पड़ा हुआ है तो राहु को वो हवा माना गया है जो उस फंदे को काट सके। तो जब भी राहु छः को ये संज्ञा दी गई है, जब नेक नियत का है कि शक्तिशाली हाथी के गले में अगर फांसी का फंदा भी पड़ा हुआ है तो वो एक ऐसी हवा होगी जो उस फंदे को तोड़ सके। राहु छः के समय में ऐसा इंसान अपने शत्रुओं पे विजय प्राप्त कर लेता है, यानी या तो उसके दुश्मन नहीं होते और अगर दुश्मन हैं भी तो बहुत जल्दी उसके सामने घुटने टेक देते हैं, परास्त हो जाते हैं। यानी उसके राहु छः शत्रुहंता बनाता है, यानी उसको अपने शत्रुओं पे विजय प्राप्त होती और सभी परेशानियों से मुक्त कर देता है राहु छः अगर नेक नियत का। तो ऐसा इंसान राहु जब भी छः में होगा तो ऐसा इंसान दिखने में उसको जो आ, स, आ, पोशाक पहनने का जो तरीका है, उसका जो पहनावा होगा, उसका रहन सहन होगा, वो बहुत अव्वल दर्जे का होगा, यानी बहुत ही गुड लुकिंग लगता है ऐसा इंसान दिखने में। वो उसकी जो पोशाक है, रहन सहन का जो तरीका है वो बहुत अच्छा होगा। अब राहु छः में जब भी नेक नियत का होगा तो ऐसे समय में या तो उसके कोर्ट केस नहीं होते, या अगर कोर्ट केस किसी प्लेनेट दूसरे की वजह से हो गए हैं किसी कारण से, तो राहु छः वाला कोर्ट केस में उसको विजय, राहु छः वाले को कोर्ट केस में अक्सर सफलता मिल जाती है, यानी राहु छः उसको निकाल के लेके आ जाता, यानी कोर्ट केस में कभी भी उसको हार का सामना नहीं करना पड़ता। राहु छः नेक नियत का हुआ तो ऐसे इंसान को ज़िंदगी में जो उसके कर्जा होता है वो बहुत ही जल्दी चुक जाता है या कर्जा नहीं होता, दोनों ही चीज़ें हैं। कंपटीशन में उसको सक्सेस दिलवा देता है राहु छः के समय में अगर उसका टाइम फ्रेम चल रहा है। राहु छः में बैठा हुआ इंसान, राहु जब भी छः में बैठेगा तो कभी भी मंदी शरारत नहीं करता है। और जैसे मैंने पहले कहा कि उसके दिमागी जो लहरें हैं, दिमागी जो ताकत है वो बहुत अव्वल दर्जे की होगी, सोचने की जो उसकी पावर है वो बहुत एक्सट्रीम लेवल की होगी। राहु छः में इंसान को तरक्की ज़रूर करवाता है, तब्दीली हो, चेंजेस हो या ना हो ये कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन तरक्की ज़रूर होगी। अब हम ये हमने ज़िक्र पढ़ा हमने कि नेक नीयत का कब होता है, अब मंदे नीयत का कब होगा राहु, कि अगर जब भी राहु खाना नंबर छः में मंदे असर का, या तो उसके साथ में कोई एंटी प्लैनेट बैठ गया, जैसे सूरज बैठ गया, या किसी वजह से किसी प्लैनेट की कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन की वजह से वो ख़राब हो रहा है, तो ऐसे समय में ऐसा इंसान अपने भाइयों या दोस्तों को हानि ज़रूर पहुंचाता है, या उनसे धोखा खाता है या उनको धोखा देता है। राहु छः में जब भी अशुभ असर का होगा, राहु छः में हुआ और बुध अगर बारह में बैठा है या मंगल बारह में बैठा है, तो ऐसे इंसान को, तो ऐसे समय में राहु बहुत ख़राब परिणाम देता है। तो ऐसे समय में इंसान को बार बार कोई ऐसी बीमारी हो जाती है जो बार बार डायग्नोस नहीं हो पाती, कि रिपोर्ट्स में कुछ नहीं आता और उसकी बीमारी चलती रहती है। वो कहता है कि आज मैं बीमार हूँ, कल बीमार हूँ, लेकिन वो डायग्नोस उसकी रिपोर्ट्स में कुछ नहीं आता। जब भी बुध और मंगल या दोनों में से कोई एक खाना नंबर बारह में बैठा होगा तभी ये कंडीशन है जब राहु मंदे हालात का होगा। राहु छः के समय में बुध अगर बारह बैठ गया और सूरज अगर दो बैठ गया, बुध खाना नंबर बारह में नीच असर का है और सूरज खाना नंबर दो में जब बैठा हुआ, तो भले धर्म स्थान में बैठा हुआ है, लेकिन सूरज अपनी गर्मी से खाना नंबर छः के असर को और खाना नंबर दो के असर को, खाना नंबर सात के असर को जनरली ख़राब कर दिया करता है। खाना नंबर छः में राहु को मंदे नियत को पहचानने का एक तरीका ये है कि ऐसा इंसान किसी भी शुभ काम पे जाता है या काम पे जाता है तो पीछे से किसी की छींक हो जाती है, या फिर पीछे से कोई आवाज़ दे दिया करता है, या बिल्ली रास्ता काट जाती है, तो ये राहु अशुभता की निशानी है। राहु छः के समय में नाना का और मामा का स्वास्थ्य जो है अमूमन ख़राब ही उसको गिना करते हैं। राहु छः के समय में अगर इंसान अपने भाइयों से बना के चले, अपनी भाई की हाँ में हाँ मिला के अगर वो रखता है, अपने भाइयों से संबंध अच्छा रखता है, तो राहु अब उसकी बुनियाद बन जाएगा। राहु उसको बहुत सपोर्ट करने पे उतर आता है। तो जिन राहु छः में कुछ उपायों का जिक्र आता है और जिसके लिए आज जो मेन हम जो समझना चाह रहे थे कि lead ki goli कब रखी जाती है। lead ki goli रखने का जिक्र आता है राहु छः के समय में। लेड की ऐसी गोली जो छः ग्राम की हो, तो लेड जो धाता है, धातु है, सिक्का जिसको बोलते हैं, रांगा जिसको बोलते हैं, लेड, उसको छः ग्राम की गोली, मतलब बिल्कुल गोल गोली, यानी वो बुध का आ, उसकी गोलाई हो गई। और जो ये धातु है जिसको लेड कहा गया है या सीसा कहा गया है, सिक्का कहा गया है, तो ये जो धातु है वो राहु की। तो अब जब उसकी गोल गोली बनती है, गोल शेप जब उसका बनता है, तो गोल शेप जो है वो बुध का है, जिसका कोई आदि और अंत नहीं होता, गोल शेप बिल्कुल। तो यहाँ राहु को बुध की सपोर्ट दे दी जाती। तो राहु को बुध की सपोर्ट, खाना नंबर छः में बुध जो है वो उच्च का होता है, तो राहु को बुध की सपोर्ट से ये उपाय आता है कि lead की एक छः ग्राम की गोली अपने जेब में रख ली जाए तो राहु के मंदे असर से बचाव होता रहेगा।
इसके अलावा खाना नंबर छः में राहु का एक उपाय है जो पंडित जी ने लिखा है कि पूरा काला कुत्ता, ऐसा काला कुत्ता जिसका पूरा कलर जो है वो ब्लैक हो, वो रखना मुबारक होगा। इसके अलावा जो माता सरस्वती है वो राहु की आराध्या देवी, तो माता सरस्वती का पूजन करना, माता सरस्वती को छः दिन लगातार छः नीले फूल चढ़ाने से भी राहु की अशुभता कम हो जाती। अब नीले फूल जो हैं वो राहु हैं, और जब माता सरस्वती यानी उनके आराध्य देवी के चरणों में जब हम वो नीले फूल अर्पित करते हैं तो राहु को हम अर्पित कर देते हैं कि हे मातेश्वरी, राहु के जो मंदे प्रभाव मेरी ज़िंदगी में है उसमें उसको शांत करो आप। तो वो अपने आराध्य देवी के श्री चरणों में जाते ही राहु शांत हो जाता है। तो छः दिन लगातार छः नीले फूल माता सरस्वती की मूर्ति के चरणों में रख देने से राहु कंट्रोल हो जाता। और lead ki goli का जो उपाय है उसका मैंने आपको पूरा बता दिया। हाँ, ये कुछ चीज़ें थी जो राहु छः में थी, राहु छः का ये डिस्क्रिप्शन था। तो आशा है आप मेरे इस वीडियो से लाभान्वित हुए होंगे। अगर आप अपनी कुंडली की विवेचना करवाना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।